ज़ेएं दोस्तों गंदे मातरा, कल सुषान सिंग राजपूत की मृत्तियों की बरसी थी, दूसरी बरसी, उनको हमारे वीच से गए हुए दो साल हो चुके हैं, लेकिन की मृत्तियों की जो गुत्ती है, वो अभी भी नहीं सो लच पाई है, छेसो सततर दिन हो चुके हैं, ल लेकिन उसके बाद भी एक केस कहीं ना कहीं कई सारे केसे की तरह धीला ही पड़ता चलाएगे लेकिन इस केस को लेकर जो भी कुछ हुआ हो वो हुआ हो पर बॉलिवुड को लेकर जो पबलिक की एक राय थी वो बन चुकी है और उस राय में बॉलिवुड को कहीं से कहीं तक अच्छा नहीं का जा रहा है सुशान सिंग राजपूत के केस में क्या कुछ हुआ ये सभी आप लोग कल कई बार कई सारे वीडियो में देख चुके होंगे कई सारे लोगों ने ये पूरी कहानी को दोबारा से बताने कोशिश करी थी लेकिन इस वीडियो में हम इस बारे में बात करना चाहेंगे कि किस तरीके से सुशान की मृत्तियों ने लोगों के उपर इंपक्ट डाला है चाउता जुन 2020 को अभीनिता सुशान से राजपूत रहसे महीं हालत में अपने घर में मृत पाए गए थे उनकी मौत के बाद दो साल गुजर चुके हैं आत्महत्या और हत्या के बीच उल्जी उनकी मौत की गुत्ती आज तक नहीं सुलच पाई जबकि इस केस में देश के तमाम बड़ी जाच जनसियां शामिल रही है यसे मुंबई और बिहार पुलिस के साथ सी बी आई एंसी बी इडी की सक्रीव हुमिकर रही लेकिन अभी तक कुछ ठोस हासल नहीं हो सका शेगाज 2020 को सी बी आई ने इस मामले में केस दर्च किया था और देखा जाये तो तब से अभी तक जाच के 670 दिन बीच चुके हैं लेकिन देश की सबसे बड़ी एजनसियां आज तक किसी नतीजे पर पहुँच नहीं पाई इस दोरान सडक से लेकर सोशल मीडिया तक अभी निता के लिए इनसाफ की मांग होती रही बॉलिवड के बॉयकॉट की बात होती रही इसका परिणाम बॉक्स ओवस पर भी साफ नजर आज तक आ रहा है पिछले दो सालों के दौरान बॉलिवड की तमाम बड़ी सितारों की फिल्में बॉक्स ओवस पर दम तोड़ती नजर आई फिर चाहे वक्षय कुमार हो या फिर खुद कंगनर नौथ हो इनके फिल्में तो डिजास्टर सावित हुई है अब देखे बॉलिवड से जो नेपोडिजम का जो एक फन उठाया हुआ साप निकल कर सामने आया उसने लोगों को वाकई में चौका दिया था क्योंकि बॉलिवड में नेपोडिजम का मुद्धा हमेशा सही रहा है फिल्मों में भाई भतीजवाद की वज़े से बाहर के कलाकारों को मौका मिलने में हमेशा ही समस्य आती रही है इससे शिकार कई कलाकार मरते दम तक अपने मौके का अंतिजार करते रह गए लेकिन बॉलिवड में मौझूद लोग उनकी पीड़ा को कभी बाहरी नहीं आने देते लेकिन सुशान सिंग राजपूत की रहसे में मौत के बाद पापका घड़ा फूड गया पहली बार एक्टरस कंगना नौत ने नेपोडिजम के मुद्धे को लेकर जोर शोर से बात करी उन्होंने बताये कि नेपोडिजम की वज़े से ही सुशान सिंग राजपूत की जान गई है उन्होंने ने खुलकर करन जोहर अरदित चोपडा का नाम लिया जिनके मताबिक सुशान के करियर को खत्म किया गया था कंगना को बोलता देख अनुपम खेर सहित कई बाहरी कलाकारों ने भी नेपोडिजम के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद कर दी इसके बाद लोगों का भारी समर्थन मिलने लगा हर किसी को समझ में आगये कि नेपोडिजम की वज़े से एक नए कलाकारों को मौका नहीं मिल पाता है यदि कोई कलाकार अपने टैलन की वज़े से आगे बढ़ना भी चाहता है तो उसे खत्म कर दिया जाता है ताकि वो किसी स्टार की बच्चे या भाई के लिए खत्रा ना बन सके कई बार कुछ कलाकारों को अपने मन माफिक करने के लिए मजबूर किया जाता है और यदि कोई मना कर दे तो उसके खिलाफ ऐसा माहौल पैदा किया जाता है कि वो फिल्म डिस्टी को ही छोड़ देता है डिप्रेशन में चला जाता है या फिर खुशी के बारे में भी सोचने लगता है वही सुचान सिंग राजबूत की मौत के बाद बॉलिवड के मठादीशों के बारे में भी खुलासा हुआ पताचला की पूरी इंडिस्टी कुछ गिने चुने लोगों के अइर्दिग्रद ही काम करती है वह जो चाते हैं वैसा ही होता है मनमाने तरीके से वो काम करते हैं उनके लिए टैलेंट नहीं चापलूसी माइने रखती है उनके लिए भाई भती जवाद मायने रखता है अपनी सत्ता बचाने और बनाय रखने के लिए ये लोग किसी के साथ कुछ भी कर गुजरते हैं ऐसे मठादीशों में सबसे पहला नाम आया करन जोहर का जो कि धर्मा प्रोडक्शन के मालिक है दूसरा नाम आदेते चोपडा का जो कि ये शराज फिल्म के मालिक है इन दोनों ही प्रोडक्शन हाउस के बैनर तले बॉलिवड की जातर फिल्में रिलीज होती है सुशान सिंग राचपूती केस में कहा गया था कि आदेते चोपडा के साथ तो उन्होंने अपनी शर्तों पर काम करना चाहा तो एक्टर को प्रोजेक्ट से बाहर कर दिया इसके बाद उनके खिलाफ पूरा बॉलिवड गैंग अप हो गया करन ने जानमुझकर उनकी फिल्मों को OTT प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया ताकि उनका स्टार डम खत्मे किया सके फिल्म सिचोरी की सफलता के बाद सुशान सिंग राजपूद करन की अगले फिल्म ड्राइव में काम कर रहे थे उसे सिनवा घरों में रिलीज किया जाना था लेकिन अचानक से OTT पर रिलीज कर दिया गया इससे सुशान काफी दुखी थे इसके बाद दिली बेचारा फिल्म को जब OTT पर रिलीज करने का फैसला लिया गया तो वो डिप्रेशन में चले गया लेकिन उनकी मौत के बाद लोगों ने इन मठादीशों की जम कर क्लास लगाई सुशान के केस में इन्हें शामिल किया गया इनसे पूछताज भी हुई करन्ट डिप्रेशन महीं चले गया और अब बॉलिवोड में मठादीश पहले से काफी कम हो चुकी है वहीं खान खांदान की बात करें और उसका सीधा असर इन लोगों के स्टारिडम पर पड़ा कंडिशन यह है कि सल्मान शारुक आमर के फिल्म में अपनी लागत निकालने के लिए भी तरस जाती है इसमें सल्मान की आकरी फिल्म राधे और अंतिम की कमाई का आखड़ा देख लीजे तो आपको समझ में आ जाएगा शारुफ तो बेचारे चार साल सबी रोजगारी है अमिर खान अपनी आने वाली फिल्म लाउल सेंचड़ा को सफल बनाने के लिए सारे जतन कर रहे है लेकिन उनके ट्रेल लाउंच पर जिस तरह की नेगटिव प्रतिक्रिया मिली है उसे देखने के बाद ये मुवी भी हिट होगी आलम यह है कि बॉलिवुड की किसी फिल्म को सिनमा गरों में रिलीज होते ही लोग बॉयकाट करने की बात चुरू कर देते हैं इसका सार बॉक्स ओफिस पर भी देखने के लिए मिलता है बॉलिवुड के सभी बड़े सितारों की फिल्म में फ्लॉप हो रही है अक्षय कुमार की फिल्म समराड प्रित्विराज हो या फिर कंगना की फिल्म धाकर हो इसका ये एक जीता ज्यादा एक्जामपल है और इस लिस्ट में आजे देवगन की फिल्म डेनवे 34, टाइगर की हीरो पंदी 2, जॉन अबराहिम की अटैक भी शामिल है लेकिन यहाँ पर हम भूली भूली एक्टू की बात कर सकते हैं जिसमें की एक आउट्राइडर है और इस मूवी दें 300 से जादा करोड रुपए कमा लिए है वहीं सुषान सिंग राजपूत के निधन के बाद बॉली वड के खिलाफ इसकदर नकारात्मक कैंपेंच चला कि लोगों को घ्रना होने लगी बॉली वड का बतसूरत चहरा सब के सामने आ गया इसकी मज़ें दर्शकों को बॉली वड का बॉयकाट तो करना ही पड़ा वहीं बहरी कलाकारों में भी इसके प्रती आकर्शन कम हुआ है पिछले कुछ सालों का ट्रेंड देखें तो जातर कलाकार OTT प्लेट फॉर्म की तरफ मूग कर रहे है इसमें नए कलाकारों को साथ वो कलाकार भी शामिल हैं जो मठादीशों की उपेशा के शिकार थे जबकि उनके अंदर टैलेंट कूट-कूट कर भरा हुआ है और अब जाकर जब उनका नाम और काम लोगों को सामने आ रहा है तो उनको पहचान भी मिल रही है और काम भी मिल रहा है नए कलाकारों को समझ में आ चुका है कि बॉलिवूड किसी फिल्म में एक अदाद रोल की पाने के लिए भटकने से बहतर है यह किसी भी वेब सीरीज में काम कर लिया जाए यदि सीरीज चल गई तो छोटे रोल में भी उनको पहचान मिल जाएगी जो बॉलिवूड फिल्मों से नहीं मिल सकती पंकच त्रिपाटी नवाज अदिन सिद्ध की कई सारे ऐसे नाम मौजूद है आज की डेट में जिनकों की OTT से पहचान मिली है वहीं अगर हम बात करें बावी दियोल की तो उनका तो डूपता हुआ करियर ही आश्रम नाम की वेब सीरीज के कारण जो लंथ हो उठा तो ऐसा नहीं है कि हमर मौकों की कमी है लेकिन हाँ सुशान की मृत्तियों ने काफी सारी किताबों को जो की बंद पड़ी थी उनको खोल के रख दिया मेरे सुडियों फिलालतना ही जैहिन जै भारत